असलाम अलेकम फ्रेंड्स, आज हम आपको घरों की बंद नालिया, बाथरूम, किचन, खुरे वगारा के बंद रेन खोलने का एक असान और प्रापर तरीका बताएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं ये किचन से रिलेटीड एक ड्रेन है, इस जगा पे बरतन भी धोय जाते हैं और कपड़े भी धुलते हैं, इसमें से स्मेल भी आ रही है और ये इस वकद ब्लॉक भी है, पीट्रप अगर सही हो तो उसमें उतना ही पानी रुपता है जितना आपके वाश्रूम में रुपता ह इतना पानी रुपने का मतलब है कि ये पीट्रप इस वकद ब्लॉक हो चुका हुआ है, बिना ज्यादा महिनत के इसे कैसे खोलेंगे, तो फ्रेंट मार्किट में किसी भी कैमिकल वाली शॉप से कास्टक सोडा मिल जाता है, ये तुकडी की फॉर्म में होता है, ये इस ये खुलने के बाद जब इसे हवाल लग जाए, तो ये दुबारा काबले इस्तमाल नहीं रहता, हाथों की सेफटी के लिए गलव का इस्तमाल कर ले, और उसके बाद हमें बिना कुछ की है, इसके अंदर ये कास्टक सोडा को डाल देना है, इसको आपने ड्रें के अंदर डाल के कुछ देर के लिए साइड पे हो जाना है, क्योंकि इसमें से गैस निकलेगी जो आपको सांस लेने में मुश्किल करेगी, तो आपने एक तो मासका इस्तमाल करना है, और एक इसे कुछ देर के लिए यहां पे छोड़ देना है, और उन्हें बाहर निकालना बहुत ज जो कि एक मुश्किल अमल है लेकिन कास्टक सोडा में ये खासियत है कि बाल जितने भी क्यों ना फसे हो वो पांच मिनट में डिजॉल्व हो जाते हैं रिजा रिजा होकर इसी पानी के अंदर बह जाते हैं और उन्हें बाहर निकालने की टैंचन नहीं रहती तो फ्रेंट्स कास्टक सोडा इस वकत अपना रियक्शन कर रहा है तो इसे हमें कुछ देर के लिए यहां पे छोड़ना पड़ेगा और साथ-साथ हमें इसमें पानी भी आड़ करना पड़ेगा ताके कास्टक सोडा का असर पाईप के अंदर आगे तक जाना शुरू हो जितना जितना पानी इसमें जाता जाए इसमें पानी आड़ करते जाना है कि आप देख रहे हैं यह वह ट्रें है जहांपे एक ड्रॉप पानी मी डालते थे तो वह ओवरफ्लो हो जाता है अब कितने प्रेशर से पाट बाई डाल जा रहा है बिल्कुल बाहिद नहीं आ रहा है इसकी ब्लॉकिज बिल्कुल खुल चुकी हुई है अज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर लाजमी कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब तो आपने किया ही होगा अगर नहीं किया तो वो भी करते प्लीज अपनों और अपनों का ख्यार रखिएगा बहुत बहुत शुक्रिया अल्हापस्ट